हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel coder Hindi में। आज की इस video में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं कि आप कैसे आ, किसी भी string को Reverse कर सकते हैं with the help of JavaScript. तो उसके लिए मैंने एक फ़ोल्डर क्रिएट कर दिया यहाँ पे। अब हम इसे सिंपल वी एस कोड में ओपन कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे ओपन विद कोड कर देता हूँ। जैसे ही मैंने इसे वी एस कोड में ओपन किया तो आपके सामने गेट स्टार्टेड वाला पेज है, आपको सिंपली इसे क्रॉस कर देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको reverse string dot J S एक फ़ाइल क्रिएट कर लेनी है। आप किसी भी नाम से फ़ाइल क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे reverse string dot J S, ठीक है। तो reverse string से हमारा क्या मतलब है, मैं सबसे पहले आपको बता दूं। अगर हम कोई भी वर्ड टाइप करते हैं तो वो हमें उसका उल्टा टाइप करके हमें आउटपुट मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस स्क्रीन को थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ ताकि आपको यहाँ पे क्लियर दिखाई दे, और इतना काफ़ी है मेरे हिसाब से, ठीक है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, जैसे कि मैं फॉर एग्जांपल के लिए यहाँ पे एक एप्पल लिखता हूँ, A double P L E, तो उसका जो मुझे आउटपुट मिलेगा वो मिलेगा E L double P A, ठीक है। इस तरीके का कुछ हमें आउटपुट चाहिए, तो वो कैसे लेंगे। अब सिंपली हम फॉर एग्जांपल यहाँ पे कोड लिखते हैं। तो सबसे पहले हम अभी लिखेंगे कॉन्स्ट, जो कि एक वेरिएबल है JavaScript में, ठीक है। तो ये लिखने के बाद अब हम यहाँ पे वेरिएबल का नेम दे देंगे। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा R E S T R, यानी reverse string इक्वल, हम यहाँ यूज़ करेंगे फैट एरो फंक्शन का। फैट एरो फंक्शन कैसे देते हैं, पैरेंथेसिस इक्वल, यहाँ पे ब्रैकेट और यहाँ पे आप देख सकते हैं कर्ली ब्रेसेस, ठीक है। तो इस तरीके का आप यहाँ पे एरो फैट एरो फंक्शन का यूज़ करके कर सकते हैं। पैरेंथेसिस में आपको string लिख देना है एस टी आर, ठीक है। कुछ भी आप इसके अंदर दे सकते हैं, ज़रूरी नहीं आप एस टी आर लिखें। Then अब हम यहाँ पे एक और कॉन्स्ट बनाएंगे जो हम एक एरे क्रिएट करेंगे। वो एरे कैसा होगा कि एम्प्टी एरे होगा। एम्प्टी एरे, अब आप यहाँ पे डायरेक्ट एम्प्टी एरे नहीं छोड़ सकते Friends. एम्प्टी एरे डालने के लिए आपको यहाँ पे लिखना होगा एस टी आर, जो कि आपने पैरेंथेसिस के अंदर दिया है। Then आपको यहाँ पे लिखना होगा स्प्लिट। तो यहाँ पे JavaScript का एक मेथड है, उसे हम कहते हैं स्प्लिट। तो यहाँ लिखता हूँ S P L I T और इसके अंदर आपको एम्प्टी छोड़ देना है, ठीक है। यहाँ पे आपको पहले एम्प्टी string दे देनी है। जैसे आप देख सकते हैं आपने एक एरे क्रिएट किया, कौन से वेरिएबल नाम का एरे बनाया है, उसके अंदर string दी, string डॉट स्प्लिट कर दिया, उसके उसको आपने ब्लैंक छोड़ दिया, ब्लैंक string, क्लियर। अब आपको क्या करना है, एरे डॉट एरे, एक तरीके से एरे नहीं, मैंने यहाँ पे इसे नाम दिया है, जो उसका वेरिएबल नेम है वो नाम दिया, आप ये समझ लेना कि एक एरे है, ठीक है। तो एरे डॉट reverse string यहाँ पे पैरेंथेसिस लगा के छोड़ देंगे ऐसी। अब हमें क्या करना है, इसमें ज्वाइन मेथड भी यूज़ करना है। जब हमने एक बार इसे ब्लैंक string छोड़ दिया, उसे Reverse कर दिया, अब हमें ज्वाइन करना है उन सबको। तो वो कैसे करेंगे, एस टी आर जो हमारा एस टी आर है, फिर आप लिखेंगे इक्वल, आप लिखेंगे array dot join, J O I N वाला, ठीक है। ये भी JavaScript में एक फंक्शन या मेथड कह सकते हैं, ये हमें प्रोवाइड किया है, ये भी एम्प्टी रहेगा। Then अब हमें क्या करना है, हमें अब आउटपुट चाहिए।
तो हम यहाँ पे देखेंगे कंसोल डॉट लॉग, ठीक है, कंसोल डॉट लॉग, और यहाँ पे एस टी आर आप प्रोवाइड कर दीजिए। अब आप अगर इसे प्रोग्राम को रन करेंगे उससे पहले हम इस फंक्शन को यहाँ पे कॉल कर देते हैं, हम इस फंक्शन को यहाँ पे। तो मैं लिखता हूँ R E S T R reverse string, जो कि हमने क्रिएट करा था फैट एरो फंक्शन। अब इसके अंदर हमें क्या करना है, यहाँ पर हमने इसे कॉल कर लिया, देन हमें इसे यहाँ पे आउटपुट देना है कि हमें इनपुट देना है कि हमें क्या देना है जिसके हमें reverse string चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे reverse string में मैं लिख देता हूँ एप्पल, ठीक है, जो कि हमने वो कर रखा था, आप देख सकते हैं एग्जाम्पल के लिए लिया था। अब मैं यहाँ पे इसे टर्मिनल ओपन कर देता हूँ, शिफ्ट और बैकटिक से कर सकते हैं, ऊपर जाके न्यू टर्मिनल ओपन कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे सी एल एस कमांड दे देता हूँ जिससे हमारी पूरी स्क्रीन क्लियर हो जाएगी, अ, हमारा टर्मिनल एकदम ब्लैंक हो गया। अब यहाँ पे आप क्या है, नोड आर और टैब दबा दीजिए। जैसे आप आर लिख करके टैब दबाएंगे तो फाइल का नेम ऑटोमेटिक आ जाएगा। जैसे आप एंटर हिट करेंगे तो जो हमने आउटपुट सोचा था कि हमें ये आउटपुट चाहिए वो हमें आउटपुट मिल चुका है, मतलब कि हमारा जो प्रोग्राम है वो सक्सेसफुली रन हो रहा है। तो इसकी मदद से आप किसी भी स्ट्रिंग को reverse string में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आपको प्रोग्राम अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मैं पहले ही दो प्रोग्राम ऑलरेडी निकाल चुका हूँ, ऐड टू नंबर्स और लार्जेस्ट थ्री नंबर में से। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप मेरे चैनल लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपका प्रोग्राम रन नहीं होता तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं जल्दी से जल्दी आपके लिए उसका सोल्यूशन लाऊंगा। तो मिलते हैं YouTube की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.